आएंये आज आपकी खास मुलकात करवाते हैं एक्टर अनुकपूर से अनुकपूर ने नवभारत टाइम से खास बात करते हुए अनुकपूर ने अपनी लाइफ के कई सारे एक्स्पिरियेंसize हमारे सांज शेर किये अनुकपूर ने कहा कि उनका भी बहुत उतार चड़ाफ वाला सफर रहा है जो वो डिजर्फ करते थे वो जगा, वो मुकाम हासिल नहीं हुई मतलब कला के मामले में लगभग लगभग च्यालीस साल पूरे होगा तो सबसे पहले तो मैं सच में क्योंकि नौमाराट आशी में पहले आप से मिल नौ तुछ नहीं है इस सफर को देखते कैसे हैं, चार दर्शक से ज्यादा समय आपने देखा है, बहुत कुछ बदला है, एक आपके डैड़ी पारसी थेटर जहां से आपकी शुरुबात रिपी, महार छोटा काम पर रहे हैं, फिर एनलज जी, फिर महार से फिल्मों में आपका प्रविश्यां थोड़ से सफर के बारे बताएं और बदलाओ साथ ही साथ, देखिए बदलाओ तो जीवन का नियम है आप चाहें या ना चाहें, बदलाओ तो होके रहेगा, लेकिन ये बदलाओ पॉजिटिव हो, शुब हो, मंगल दायक हो, इसके लिए व्यक्ती को हमेशा चेष्टा करन चाहिए, दोएम बात, कि अभी तक का जो सफर रहा है, वो बहुत सारे उतार चड़ाओं के साथ रहा है, हर स्टेज के उपर, हर पड़ाओ पे, जो भी मैं अपना सर्वोत्तम था, बैस्त था, हर क्षेत्र में मैंने दिया, वो चाहे थेटर हो, सिनमा हो, टीवी हो, रेडियो हो, या डिरेक्शन हो, जो भी मैं बैस्ट कर सकता था, वो मैंने दिया, बदले में मुझे जो मिलना चाहिए था, जो मैं डिजर्व करता था, वो शायद इसलिए नहीं मिला, कि मेरी भाग्य में ही ऐसा नहीं है, शायद हो सकता है भारत के लोग, लोगों को मेरा काम शायद पसंद नहीं आया, इसलिए, जिस जगह पे मुझे पहुचना था, वहां पे लोगों ने मुझे पहुचाया नहीं, नियती नहीं पहुचाया, इसलिए मैं किसी को दोश देने की स्तिथी में नहीं हूँ, पर अब तो इतना कहूँगा, कि जब तक प्रयत्म तो करना है, जब तक सांस है, तब तक आस है, तो हमें तो करना ही पड़ेगा, स्ट्रगल पहले भी था, स्ट्रगल आज भी है, स्ट्रगल की किसमें बदल जाती है, पहले दो-दो रोटी के लिए होता था, अभी रोटी के साथ थोड़ा सबजी भी मिल जाए, और वो प्लेट थोड़ी सी ठीक ठाक हो, जब बेसिक स्ट्रगल है, रोटी कपड़ा मकान क वो पूरा होने के बाद एक नया struggle शुरू होता है और ये struggle सारे existence, सारे जीवन बर चलता रहता है अगर कोई व्यक्ति ये कहे के मेरा struggle समाप्त हो गया है तो struggle केवल चिता में समाप्त होता है उससे पहले नहीं, हर व्यक्ति का struggle है You name anyone, I challenge every human being born in this world to claim के मेरा struggle खत्म हो गया है किसी का struggle कभी खत्म नहीं होता किसी के दुख कभी खत्म नहीं होते है क्योंकि जीवन ही अपने आप में जनम ही दुख का कारण है और हम मनुष्य जाती, सारे जीवन भल यही संगर्ष में रहते हैं कि दुख ना आएं हम सुखी हो जाएं अगर दुख नहीं होते तो सुख का स्ट्रगल क्यों होगा तो स्ट्रगल चलता रहता है दुख अपनी जगा पे चलते रहते हैं फिर भी इन तमाम लायबिलिटीज के साथ जो भी संभव है सौभिमान के साथ जीना उसमें कोशिश करते रहते हैं अरे यार जिस तरह का मैं कलाकार हूँ और जितने क्षेत्रों में विविद्धा के साथ मैंने हर क्षेत्र में अपना सर्वोत्तम देने की कोशिश किया और जनता को पसंद भी आया है तो यहां नहीं कहीं और उचाईयों पे पहुँचना था और जिन उचाईयों के उपर जो लोग पहुँचे हुए हैं अगर आपको लगता है कि वो उतने विविद टैलेंट वाले हैं तो मैं आपके साथ अगरीने करता हूँ